नमस्कार साथियो एक बार फिर से आपके बीच में एक नए अनुभव के साथ बात साजा करेंगे मैं इस समय हूँ किसान विकाश सर्मा के खेत में जो की तीन साल से जैवी खेती कर रहे हैं और उन्होंने काफी अच्छे अनुभव प्राप्त किये हैं अनुभव इस आधार पर किये कि जो पूरी खेती है उनके पिताजी के पास पांच एकड उसमें से उन्होंने एक हिस्सा लिया है सवाइकडगा और सवाइकड खेत में उनके जो एक्सपरिमेंट हैं हम उसी के अधार पर आपके बीच में बात करेंगे कि उनको समझकर उनके अनुभ़ों से सीक कर हमारे नए किसान हमारे नए जागरू किसान बदलाओ की चाहा रखने वाले किसान उनको देखके आगे बढ़ें और ये जो आगे बढ़ने की प्रिकृरिया है हमें यह लाखों और क्रोडों तक लेके जानी है तो कहीने कहीं यह कडी जुडेगी एक दूसरे के साथ बात करते हुए एक दूसरे को समझते हुए और मैंने पहले भी आपको बोला था कि बिना जानकारी के अधूरी जानकारी के साथ कभी भी जैवी खेती में ना आएं दूसरा कम हैनत के साथ जैवी खेती ना करें और तीसरा लोग क्या कहेंगे इसको कभी नहीं देखना आप सही रास्ते पर हैं देश को जहर से बचाने के रास्ते पर हैं और खुद को कैंसर जैसे भेहनक रोगों से दूर करने के रास्ते पर हैं इसी कड़ी में हम बात करते हैं भाई विकाश शर्माजी से आईए मिलते हैं विकाश भाई नमस्कार नमस्कार भाई सभी किसान भाई होगा नमस्कार मैं आपके पास मेरे किसान साथियों को और इस देश को जहर से दूर करने वाले नोज़वान विचारों को आप तक और आपके विचार तक लेके आने के लिए आपके पास सुन आपके क्या अनुभव रहे आपने शुरुआत कैसे की कहा से आपका विचार आया एक बर आप जरा बताईए कि साथी जो हमारे साथ जुड़े हैं उनको कुछ आप से सीख कर आगे बढ़ने की प्रेयरना मिले सबसे पहले हम जैवी खेती के बरे में सोचते थे पता नहीं क्या होता कितनी मैनत करनी पड़ेगी क्या होगा लेकिन इसके बाद जैसे मैंने किसान मित्तर के रूप में डॉक्टर श्याम सिंग के पास काम किया और वहां से मेरे को गाओं के भाई थे सुनील भाई जी पहल साथ से और सुनील जी से मिलने के बाद हमने मन बनाया और च्छा में ने सोचने समझने के बाद प्रैक्टिकल देखने के बाद हमने खेती की और सबसे पहले हमने ग्यों के उपर किया सी तीन सोचा है ग्यों लेका है हम सुनील जी के पास से और मैंने एक एकड़ में इकोनोमिक्स से मास्टर्स हैं बहुत जागरुक पढ़े लिखे समाजिक ज्यान इनके अंदर है और खेती के विज्यान को गहराई से समझ कर इन्होंने आगे बढ़ने का जो कदम उठाया है वो काबिले तारिफ है और मुझे ये अच्छा लगता है कि मेरे बारे में लोग ब अर्चास्त्री मेरे साथ हैं इंजिनियर मेरे साथ हैं प्रोफेसर्स मेरे साथ हैं आप सब के साथ हैं तो एक इंजिनियर के साथ जब एक अर्चास्त्री जुड़ेगा तो आप समझेगा हम खेती को कहां लेके जाने वाले हैं तो आप इस वीचार से जुड़िए कि हमारे साथ कोई ऐसे वैसे आदमी नहीं हमारे साथ पढ़े रिखे समाज के नो जवान चागरुख साथी हैं तो आपने किसान मित्र के रूप में काम करते हुए शाम सिंग जी से पुछा फिर हमने भी साथ में चर्चा गी और एक सबसे बड़ी बात ये है विकास और सुनील दो वर रहा कि पिछले जो तीन साल में क्या क्या चैंज आ यज आए और क्या क्या आपको समझा जाया है सुनील जी सब से पहले हमने 306 गियू बिजिसा और उसमें बिजने कबाद पहले पाने के बाद हमने निराई गुढ़ाई की और निराइग गुढ़ाई करने इवरेज आई होगी यह आई है तीस तीस मन अठाइस तीस मन परतियकड की आवरेज देसी बीजों है अपने सी 306 काफी अच्छा माना जाता है तो इन्होंने शुरुवात में ले लिया तो काफी मेहनत की आपने इसमें यूरिया हटा के डी एपी हटा के फिर उसमें क्या प् उसमें मैंने वेश डी कंपोजर जीवामरीत तीन बर दिया अच्छा उसमें जीरी थी पंदरा जीरो नो अगेत्ती कट गी थी और उसका अगेत्ती कटने के बाद मैंने उसमें तीन चार बर बवाई करने के बाद तो आपने जीवामरीत कितनी बार दिया और डी कंपोजर क बोने से प्ल लेग और दो पंडी में मने जिवामरित ही दिया दोनों बार फिर तो जो आप व जानना चाहते हैं किसान साथी एक बहुत बड़ी बात हैं जिवामरित के बारे में एक अनुभव भी देखते रहेंगे, कारण भी जानते रहेंगे और समाधान भी जानते रहेंगेve लेकर जानकरये भी मिलती सब्सक्राइबूद का ऊद्दिश मन अमाट था है और वो उसका एक्सप्रिमेंट कम था तो उसमें आपकी पैदावार में कमी आई यह पैदावार में जैसे यह बोलते थे निकलता ही बहुत कम है अच्छा उसमें वह पर निकला तीन कुईंटल निकला एक डबडी में एक चोथाई एकड में लगबग साधे तीन कुईंटल तो पंदरे कुईंटल काफी है पंदरा और यह हो गया साधे 37 मन परती एकड वह बीज जो जिसके बारे में विचार बना हुए कि वह कम निकलता है उसकी पैदावार कम आती है वह निकला है 37 मन काफी अच्छी अबरेज है और आपने फिर इसको बेचा वगरा कैसे किया मैंने इसको थोड़ो थोड़ो दिया एक कुंटल दिया बस और अपने खाने के लिए लिए लख़्ए है कि सबसे अच्छी बात यह ह पहले अपने आपको अपने परिवार को बात करेंगे तो यह आपका अनुभव है कि जो एक लाइन बन पड़ी है हरियाना पंजाब या काफी भारत में की एक ही फसलम लेते हैं गेहू ले लिया या अगले सीजन में चावल ले लिया इन दो फसलों पे विकास जी ने अपन पूरा नुभव डाल दिया और पूरे दोनों अनुभव में वह सफल है अब बात करते हैं कि आपने जिवामरीद दिया है वेश डिकंपोजर दिया है उससे काफी फाइदा हुआ जिवामरीद एक बहुत ही शांदार खाद लिक्विड खाद माने जाता है तीसरी जो बात ह आपने खरपतवार के बारे में क्या नुभग़ा आपका ग्यों में नडाय आई था तो पहली बार में इन्होंने निरए गुडाई कर दी कश्टी टाइप का जो कुदाल होता है उसके साथ में उन्होंने उसको निकाल दिया और पैदावार अच्छी आई लेकिन अब हम च कर दिया थोत फेल पीला पड़ जाता थोड़ा सा है यहां तो पीटा जी ने देख गया तो सारा फिलकेता निहीं विया और ये अनुभव समझाया कि जिस खेत में जो सी306 गहूं था उसमें यूरिया पढ़ते ही रंग तो बदल गया लेकिन कमजोर पढ़ गया और उसमें सबसे बड़ी बात खरपतवार की यह खरपतवार हरियाना पंजाब में है यूपी में भी है और इसको हरियाना पंजाब के तरफ गुली डंडा और मंडूसी बोलते है और यूपी में इसको बन गे हुआ बोलते है कहीं कहीं इसको काला गे हुआ भी बोलते है अब यह भरपूर है किस खेत में जहां पे यूरिया डाल गया यूरिया डाल गया और आप दूसरी वीडियो भी दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं डालूँगा, अब एक दम सटा के जो दूसरी क्यारी है, इदर आईए भई, जो हम देखना चाहते हैं, ये जो देखिए, इस खेत में एक पोधा भी खर्पतवार नहीं है, एक पोधा दिख देखने के ल आईए बात है, और सरासर जूट है, कि भई, दवाईयां केमिकल हमारे खर्पतवार को खतम कर देंगे, कहीं तक भी ऐसा नहीं होने वाला है, तो ये जब ऐसा होने नहीं वाला है, तो हम क्यों फिर जहर के पीछे पड़े हैं, दवाओं के पीछे पड़े हैं, और अपने पैसे को बरबाद कर चुके हैं, और मैं आपको ये आप देखी रहे होंगे, सामने अलग अलग फलों के पोधे हैं, लग बग दपंद्राय तरह के फल हैं यहां पे, विकाजी का जो विचार है, विकाजी बहुती रूची रखते हैं बागवानी में, एकदम स्वस्थ, लोग बोलते हैं दीमक आ जाती है, दीमक की कोई कहीं समझ्या नहीं है, आप देखिए, और एक बड़ी बात ये, ये बना रखे है पीएसबी से कल्चर, ये लग बग इनों ने दो दिन से डाल रखा है, और उसके बा जाएगा, इसको जैसे ही खेद में डालेंगे तो फासफोर्स सोलिबलाइजिंग जो बैक्टिरिया हैं, वो पन पेंगे और फासफोर्स की कमी अटोमेटिक पूरी करेंगे, जिसको भारती है, देशी बोल के जिसको अपमानित कर देते हैं, वो एक विज्ञान, ये हल है हा हमारे जो लोग हैं, हमारे जो कारिगर है, वेग्यानिक हैं, वो नाम भी कैसे देते हैं, इन्होंने केवल नाम लिख रखा है, कृष्णा, कृष्णा मिस्त्री, मिस्त्री का नाम स्री कृष्णा है, तो उन्होंने केवल यही नाम दिया है, कि भाई, कोई भी आए पूरा द्रिश्य दिखाना चाहूं तो यह खेत है जहां पे गाएं और भैसों के साथ में पसों के साथ में चारा काटने की मसीन गोबर और खाद की भरपूर मात्रा और ट्यूब वैल भी यहीं पे और आज दुनिया में लोग स्विमिंग पूल रखते हैं आदमियों के जहां पे नेचुलर ही पस्वों के लिए भी स्विमिंग पूल है जहां पे अपना अर्टिफिशियल छोटा सा तलाब बना के रख लिया है तो बहुत ही अच्छा लगता है क्विकास भाई के साथ आगे राम राम दाई विकास जो कर रहा है इसमें के विचारा आपका के सम जाहरी है ठीक कर रहा है है अब कुस हो अच्छा जो विकास कर रहा है कास ने जब देखें दूसरे तुन बदलना चीए और क्यों बदलना चीए अग्विकास तो मतलब काम ठीक है हो विकास नकोई समच्चा नहीं बहुत बढ़ी आता ही निए पूरा परिवार अगर साथ किसा इन नोजवानों का तो हम बहुत आगे बढ़ेंगे और यह अमारे लिए एक बहुती कारगर रहेगा और हम बहुत अच्छे परिणाम लेके आएंगे तो विकास भाई और दाई आप एक दूसरे का स्थायोग और ताउ के साथ मिलके समझे से बठागे रखो ताकि आपको देखके आपके प्रिवार को देखके और आपके खेत के परिणाम को देखके यह समाज भी बदले और हमारा पूरा देश हमारा पूरा समाज जहर से दूर और ताई की तरह खुस हो जाए कि हमारा बच्चा अच्छा कर रहा है आप सब का बोध बोध दन्यवाद और जितने साथियों ने देखा जितने साथियों ने सुना विकास भाई के अनुभव को समझा आप सब भी अपने प्रिवार को समझा के खेत के जहर को बदलें अपने थाली में पढ़ने वाले जहर को बदलें हम सब अच्छे रास्ते बें चल पड़ें ज्यादे ज्यादा साथि सेयर करें सब्सक्राइब करें ताकि और लोगों तक भी जानकारी पहुंचे धन्यवाद